अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? Hope everything is fine. तो मैं Rumee, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE ज़रूर करें, SUBSCRIBE करना ना भूलें, नोटिफिकेशन BELL icon ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो मिल सके। और please hit the like button if you like the videos.
Mushroom से स्टेम निकाल लेंगे। तो आज हम बना रहे हैं मशरूम इन क्रीमी सॉस या White Sauce बोल सकते हैं आप। तो मशरूम के ऐसे ये छोटे छोटे मशरूम हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं। तो मैं यहाँ पे इसके दो दो टुकड़े कर लूँगी। जो बड़ा मशरूम है उसके 4 टुकड़े कर लूँगी। तो ये कट कर लिया हमने मशरूम। बहुत क्विक और इजी सी Recipe है ये। ये मेरे पास ऑरेंज बेल पेपर है। अगर आपके पास ऑरेंज नहीं है तो आप रेड यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ ग्रीन यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे ऑरेंज है तो मैं यूज़ कर रही हूँ ऑरेंज भी। इसको हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। ग्रीन चिली का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और पेपर और शिमला मिर्च की जो कॉम्बिनेशन होती है White Sauce के साथ वो बहुत ही अच्छी लगती है। और मैं लूँगी थोड़ी सी कॉर्न इसमें। यहाँ पे मैंने ग्रीन पेपर लिया है। तो मैं इसी एक Recipe को दो Recipe के साथ बनाऊंगी, आपको मैं दिखाती हूँ। इसमें हम गार्लिक का फ्लेवर देंगे थोड़ा सा, तो मैं थोड़ा सा गार्लिक डालूंगी इसमें। एकदम बारीक चॉप करना है, बारीक से एकदम। तो हम जल्दी से बना लेते हैं इसको। तो 2 टेबलस्पून बटर, 1.5 टेबलस्पून डाल रही हूँ मैं। तो हम डालेंगे दूध 1 कप। गैस ऑफ करके ही दूध डालना है आपको, थोड़ा थोड़ा दूध। दूध एकदम ठंडा है। ये प्रोसेस बहुत ध्यान से करना है आपको। गैस टर्न ऑफ करके ही आपको ये प्रोसेस करना है ताकि लम्स ना पड़े, because इसमें बहुत जल्दी से लम्स पड़ जाता है। ये सॉस जो है ये मिक्स हो गया अच्छे से। तो अब हम गैस ऑन करके अब जो मिल्क हमारे पास बचा हुआ है वो हम डाल देंगे इसमें। तो White Sauce हमारी यहाँ पे ठीक हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और ब्लैक पेपर, थोड़ा सा ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून, थोड़ा सा नमक मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसको White Sauce को हम थिक होने देंगे। 1 कप दूध, 2 टेबलस्पून मक्खन और 1.5 टेबलस्पून मैदा लिया है। अब इसको बॉईल आने देंगे। अब इसमें मैं थोड़ा सा क्रीम डालूंगी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाएगा हमारी जो सॉस का। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो करीबन मैं 1/4 कप इसको डालूंगी क्रीम को। तो ये डाल दिया मैंने। अब इसकी जो थिकनेस है ये बहुत सही है। 1 मिनट हम इसे स्टर करेंगे और फिर गैस बंद कर देंगे। ये देख सकते हैं थिकनेस, आपको मैं एकदम पास से दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं थिकनेस, इतनी थिकनेस हमें चाहिए। तो यहाँ पे मैं 1 टेबलस्पून ऑयल ले रही हूँ। तो यहाँ पे हम मशरूम ऐड कर देंगे। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे ताकि मशरूम का जो कलर है फ्राई करने के टाइम बहुत अच्छा आए। तो आप देख सकते हैं ये कलर बहुत अच्छा आ रहा है इसका, मशरूम का। गोल्डन हमें चाहिए कलर इसका।
मशरूम में हम थोड़ा सा कलर आने के बाद नमक ऐड करेंगे। नमक हम ऐड मशरूम में कलर आने के बाद ही करेंगे, क्योंकि वो पानी छोड़ देता है। पानी छोड़ेगा तो फिर कलर ज़्यादा जल्दी से आएगा नहीं। अब हम निकाल लेते हैं इसे। 1 टेबलस्पून बटर, इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा जिंजर, हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून गार्लिक, और एकदम बारीक क्रश किया है मैंने इसे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है जो white सॉस हमारी होगी ना इसके अंदर। यहाँ पे तो कसूरी मेथी यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी यूज़ करूँगी। ये white सॉस के साथ जो कसूरी मेथी है ना, वो बहुत ही अच्छी Yummy लगती है। आपको अगर स्किप करना है तो कर सकते हैं, लेकिन ट्राई ज़रूर करना। तो ये मैंने डाल दिया, बस हाफ टी स्पून, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा फ्लेवरिंग के लिए, पता भी नहीं चलेगा आपको। जो हमने चॉप किया हुआ था हरी मिर्च और जो पेपर, वो डाल देंगे। मेरे पास कॉर्न है तो मैं वो भी डाल रही हूँ। कॉर्न का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगेगा white सॉस में। शिमला मिर्च, पेपर्स और कॉर्न बहुत ही अच्छा होता है, और मशरूम के साथ स्पिनच, कॉर्न, उसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है। आपको इसमें अगर आपको पालक का टेस्ट अच्छा लगता है तो इसमें आप डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा लगेगा। ज़्यादा नहीं, बस 2 मिनट इसे स्टर करना है। क्रंची रखेंगे हम हमारी बेल पेपर को। थोड़ी सी काली मिर्च, white पेपर। White पेपर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप काली मिर्च यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा नमक। अब हम अपनी मशरूम जो फ्राई किया हुआ था वो हम ऐड कर देंगे इसमें। इसको पूरा पानी के साथ नहीं डालेंगे वरना काला हो जाएगा वो। देखें कितना कलरफुल लग रहा है ये। हेल्दी भी है और बहुत ही Yummy भी लगता है। 1 से 2 मिनट स्टर करना है इसे बस। अब हम इसे गैस ऑफ कर देंगे और फिर हमारी white सॉस डाल देंगे, क्योंकि white सॉस ऑलरेडी हमने बना लिया है, वरना वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो गैस ऑफ है मेरी, यहाँ पे मैंने white सॉस डाल दिया इसमें। तो ये देख सकते हैं हमारा तैयार है। अब इसका कलर देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा आएगा। अगर इसमें आपको थोड़ा सा और क्रीमिश कलर चाहिए तो हमारा जो मशरूम का स्टॉक बचा हुआ है आप 1-2 टेबलस्पून वो डाल सकते हैं, तो कलर और अच्छा क्रीमिश आ जाएगा। Yummy लग रहा है ना ये। जिसको भी क्रीम का फ्लेवर या चीज़ का फ्लेवर पसंद है उसे बहुत ही अच्छी लगेगी। अब अगर जिसे एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए तो वो इसमें थोड़ी सी चेडर प्रोसेस अमूल चीज़ जो भी होती है वो एट this point डाल सकता है और उसे मिक्स कर ले, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इस डिश की। बहुत ही अच्छा आ रहा है। अच्छा, इसमें जो जिंजर और गार्लिक का फ्लेवर है और कसूरी मेथी, उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। तो ज़रूर इस तरह ट्राई करना, एक बार ट्राई करना। जैसे भी क्रीमी अगर पसंद है पास्ता या सॉस तो ये वाली डिश ज़रूर ट्राई करना। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना। अगर आपको और थिक चाहिए तो आप और थिक कर सकते हैं, थोड़ी सी गैस जला के, तो ये थोड़ा और थिक हो जाएगा। लेकिन मुझे इतनी ही चाहिए because मैं इसकी और एक डिश आपको बताऊंगी। तो हम यहाँ पे इसको डिश आउट कर लेते हैं और फिर इसी की दूसरी डिश बनाएंगे। और मैंने इसीलिए इसको थोड़ा सा थिक नहीं किया है क्योंकि मैं इसको बेक्ड पास्ता बना रही हूँ, creamy sauce, mushroom corn pepper with pasta in creamy sauce, तो ये बना रही हूँ मैं। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको लिक्विड ही रखा है। तो ये बन चुका है हमारा मशरूम इन white sauce. तो यहाँ पे मैंने पास्ता बॉईल करने के लिए पानी रखा हुआ था, तो ये बॉईल हो चुका है। हम 1 टीस्पून नमक डाल देंगे। तो इसमें थोड़ा सा 1 टीस्पून ऑयल, और यहाँ पे मैं 1 कप पास्ता डाल दूंगी। इसे हम ड्रेन कर लेंगे। White सॉस है, कॉर्न, ये मैं डालूंगी इसमें। यहाँ पे चेडार है, प्रोवलिन है, प्रोसेस चीज़ है, तो ये मैं डालूंगी इसमें ऊपर। अब थोड़ा सा और पास्ता डालूंगी। लेयर्स लगाना है आपको पास्ता की। ये बहुत ही रिच Recipe हो जाएगी because बहुत चीज़ी चीज़ी है, लेकिन बहुत ही Yummy लगती है, बच्चों को बहुत अच्छी लगेगी। अब ये मेरे पास मोज़रेला चीज़ है, तो ये मैं ग्रेट कर दूंगी इसको। तो अब हम इसे बेक कर देंगे। तो बेक पास्ता हो चुका है हमारा, ये देख सकते हैं आप। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, एकदम ज़बरदस्त एकदम पास्ता बना है।